छत्तीसगढ़ के भिलाई से बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल पुलिस ने ग्लोब चौक के पास हुई फायरिंग के मुख्य आरोपी अमित जोश को एनकाउंटर में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि आरोपी ने चार महीने पहले तीन लोगों को गोली मारी थी, जिसके बाद से ही वो फरार चल रहा था। पुलिस उसकी तलाश में जुटी थी। इस बीच शुक्रवार की शाम करीब पांच बजे जयंती स्टेडियम के पास पुलिस को अमित नजर आया। पुलिस को देखते ही आरोपी अमित जोश ने पहले पुलिस टीम पर गोली चलाई, जिसके बाद पुलिस ने जवाबी कार्रवाई में उसे ढेर कर दिया। जानकारी के मुताबिक इस ऑपरेशन में 10 सदस्यीय पुलिस टीम शामिल थी, जिसमें डीएसपी क्राइम हेमप्रकाश नायक और एसीसीयू प्रभारी भी मौजूद थे।